So welcome to another new video दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। और ये देखो हम कहाँ हैं इस बार। तो दोस्तों हम हैं अभी dwarka बीच में। जी हाँ, ये है dwarka का shivrajpurbeach और आपका स्वागत है फ्रॉम dwarka से। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं अहमदाबाद से dwarka आया हूँ, वो भी एक्टिवा राइड करके 429 मतलब 450 किलोमीटर ऑलमोस्ट राइड करके आया था एक्टिवा अहमदाबाद से dwarka. और वो वीडियो आपने नहीं देखी तो उसको जल्दी जल्दी देख लीजिए, उसमें भी काफ़ी एडवेंचर है। और उसके बाद हम आज एक्सप्लोर करेंगे dwarka, जो कि dwarka में अच्छे खासे समुद्र हैं, काफ़ी बड़े बड़े सी हैं, अच्छी बीच हैं, और जो dwarka का फेमस temple dwarkadhish temple और कुछ और चंद चीज़ें हम एक्सप्लोर करेंगे। दोस्तों ये है कुछ बाहर का नज़ारा, इस तरह से जो शिवराज, जैसा कि आप देख पा रहे हो पूरा बोर्ड, शिवराज क्या नाम है, shivrajpurbeach, उस यहाँ से रास्ता एंट्री है। और इस तरह से ये पार्किंग यहाँ पर है और यहाँ पर shivrajpurbeach की एंट्री है। और इनके जो एंट्री tickets हैं वो इस तरह से सारे प्राइजेस हैं एंट्री के, पार्किंग के। तो चलिए अब अंदर चलते हैं, एंट्री लेते हैं एंड देखते हैं क्या क्या है अंदर। तो दोस्तों ये है कुछ पार्किंग एरिया, जैसा कि आप देख पा रहे हो। और उसके बाद पार्किंग करने के बाद आप सीधा इस तरह से यहाँ पे अंदर आओगे। तो दोस्तों यहाँ टू व्हीलर की पार्किंग होती है और 20 रुपीज़ लेते हैं। और यहाँ से होती है एंट्री इस तरह से। तो दोस्तों यहाँ एंट्री लेते ही इस तरह से कुछ पहला गार्डन है अच्छा खासा। और इस तरह से यहाँ जैसा कि आप देख पा रहे हो सोलर पैनल से लगा दिया गया है, पूरा गार्डन है। और जो बीच एरिया है वो इस लैंड में है। ये दोस्तों पूरी बीच की इन्फॉर्मेशन है और ये बीच एरिया और ये सब जो कुछ डिटेलें दी गई हैं। और ये यहाँ पर अंदर इस तरह से एंट्री एरिया है दोस्तों। दोस्तों यहाँ से आप वाटर फिलअप कर सकते हो। और तो दोस्तों ये है कुछ नज़ारा। अहमदाबाद से dwarka किस तरह एक्टिवा राइड कर कर आया 429 किलोमीटर। हाँ जी दोस्तों, सुनकर बहुत ही एडवेंचर और बहुत ही अजीब फील हो रहा होगा कि इतना लंबा राइड कर लिया। दोस्तों मुझे कुछ एडवेंचर करना था, मैंने सोचा क्यों ना एक राइड की जाए, देखा जाए कि हम क्या कर पाते हैं, मोटो ब्लॉगिंग वगैरह नहीं तो अच्छा था। आपने वीडियो नहीं देखा तो उससे भी देख लीजिए। और अभी हमें ये बीच है dwarka का, dwarka एक्सप्लोर करने जा रहे हैं। सो बहुत ही एक्साइटमेंट है, बहुत ही अच्छा फील हो रहा है क्योंकि यहाँ पे मस्त ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो अभी हमें dwarka बीच में, जैसा कि आप देख पा रहे हो, ये है shivrajpurbeach.
तो दोस्तों ये बीच है, ये है shivrajpurbeach, जैसा कि आपने एंट्री वगैरह देखी और इसकी टिकट वगैरह आपको पता चल गया है। दोस्तों ये है सिटी सेंटर से, मतलब जो dwarkadhish temple है वहाँ से आपको ये कुछ पड़ेगा 15 किलोमीटर्स। और dwarka आने के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर आप dwarka आना चाहते हो जो कि है gujarat में, और आप कोई भी सिटी से आते हो, तो अगर आपको ट्रेन से आना हो तो इसका जो मेन हब है जहाँ से सारी ट्रेन रोज़ की अवेलेबल होती हैं वो है अहमदाबाद। अगर near by airport, near by railway station की हम बात करें तो दोस्तों आपका नियर बाय रेलवे स्टेशन पड़ेगा Rajkot, I think so, Rajkot और पोरबंदर, इस तरह से आपको नियर बाय रेलवे स्टेशन पड़ेंगे। तो उस तरह से आप बाय ट्रेन आ सकते हो। और पोरबंदर में एयरपोर्ट है, बट मे बी सारी फ़्लाइट्स वहाँ आती ना हो, और आप पर्सनल व्हीकल से आ सकते हो। तो train is the first priority and then bus से आ सकते हो और आप पर्सनल व्हीकल से आ सकते हो dwarka, जो कि dwarka दोस्तों बहुत ही फेमस है, चार धाम में से एक धाम माना जाता है dwarkacity. तो दोस्तों ओवरऑल कुछ इस तरह से ये जो shivrajpurbeach है वो इस तरह से दिखता है। ये पूरा बीच है जैसा कि आप देख पा रहे हो, और काफ़ी बेहतर है, काफ़ी ठंडी ठंडी हवाएं आ रही हैं इस तरह से, और काफ़ी फैमिली पब्लिक काफ़ी है घूमने के लिए। और दोस्तों वो जो देख रहे हो ना, वो लंबा सा वो जो देख रहे हो ना, वो लाइट हाउस है। शाम को मतलब यहाँ सनसेट पॉइंट भी है, उस साइड जा सकते हो, लाइट हाउस है। और शायद I think so वही है, हाँ, या फिर वो नहीं है I don't know. और इस तरह से यहाँ से एंट्री होती है, यहाँ छोटा सा गार्डन बनाया हुआ है और इस तरह से पूरा बीच है। तो दोस्तों वहाँ जाना है हमें ऊपर, वहाँ जैसा कि आप देख पा रहे हो, तो दोस्तों वहाँ ऊपर जाके हम अभी सुबह का ब्रेकफास्ट करेंगे। मैंने इस बार मैंने सोचा था कि मैं ब्रेकफास्ट ना मतलब सिटी में ना करूँ, बीच में आके बैठ के करेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि कुछ हाँ ऐसे देख लेता हूँ कुछ छूटा तो नहीं है। तो दोस्तों हम वहाँ बैठकर बीच के आसपास में बैठ के ब्रेकफास्ट करेंगे, जो कि मैं फ्रूट्स लाया हूँ। एक्चुअली क्या मैंने सोचा बाहर कुछ साउथ इंडियन खाने का, क्योंकि मेरा फेवरेट है इडली सांभर वगैरह और मसाला डोसा, ये सब चीज़ें ब्रेकफास्ट में। बट ना मुझे यानी आई पसंद नहीं है ऑयली खाना। सो मैंने सोचा फ्रूट is the best, जिससे एनर्जी भी रहेगा, हेल्दी भी रहेगा, और मैं फ्रूट ज़्यादा खाता हूँ, चाहे इवनिंग में हो चाहे मॉर्निंग में, फ्रूट डेली का इंटेक है मेरा। सो ब्रेकफास्ट में हम फ्रूट लेंगे। और दोस्तों यहाँ मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, मैं मेरे सच्चे मित्र, मैं मेरे फ्रेंड से मिलाना चाहूँगा जो यहाँ मेरा सुबह से इंतज़ार कर रहा है, वो है ये। तो दोस्तों ये है ये फ्रेंड, ये मेरा कब से इंतज़ार कर रहा है यहाँ पे, जैसा कि आप देख रहे हो। यहाँ पे लोगों ने, तो दोस्तों यहाँ पे लोगों ने अपने सामान छोड़े हैं ताकि ये भैया कौन है, टटल्स है, हाँ ये टटल्स भैया सामान की देख रेख करेंगे। दोस्तों देख पा रहे हो पानी का बीच में कलर थोड़ा ग्रीनरी टाइप का है और आगे पीछे अलग है, बेस्ट है बेस्ट। यहाँ पे आए तो यहाँ पर कुछ खाने का लेकर आए, क्योंकि बाहर खाने का मिलता है बट ज़्यादा इतना कुछ है नहीं, बस वही एक दो चीज़ें ही हैं, पानी की बॉटल्स एंड ऑल। तो यहाँ कैसा है, आप बाहर से ही कुछ लेके आओ, खाने के लिए कुछ भी लेके आ रहे हो, यहाँ कुछ बिकता नहीं है, ओनली बीच है बस, और कोई दुकानें वुकानें कुछ भी नहीं है। तो देखो फिर तो दोस्तों अभी जस्ट मैंने यहाँ पे ही ब्रेकफास्ट किया है और यकीन नहीं करोगे यहाँ समुद्र किनारे ब्रेकफास्ट करने का जो मज़ा है ना दोस्तों वो बहुत ही अलग है। उस तरह से वहाँ जो वो लोग भाई सब बैठे हैं उस तरह से आप बैठ के मस्त अच्छा सा व्यू ले सकते हो। काफ़ी अच्छा स्टूल वगैरह सब बने हुए हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ये क्या बोलते हैं इसको, हट, छोटा सा बैठने के लिए बनाया मस्त ये। तो दोस्तों ये है यहाँ। सो फाइनली दोस्तों अब बात किया जाएगा कि यहाँ के ट्रांसपोर्टेशन की। अगर यहाँ dwarka आप अगर आना चाहते हो india के कोई भी सिटी से तो यहाँ कैसे आया जाए। तो दोस्तों dwarka आने के लिए आपको यहाँ 3 फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, जो कि पहला है ट्रेन। ट्रेन का माध्यम बहुत ही बेस्ट रहेगा आने के लिए। आपको देखिए आपकी सिटी से ट्रेन यहाँ तक अवेलेबल है या नहीं। यहाँ का रेलवे स्टेशन जो है वो है dwarka रेलवे स्टेशन, और रेलवे स्टेशन से बहुत ही करीब है सारे जो घूमने की जगह है। घूमने की जगह यहाँ पे अगर बात की जाए तो है dwarkadhish temple है, उसी के पास में है गोमती घाट, जो कि वही temple के पीछे ही एक घाट है, मात्र वॉकिंग डिस्टेंस में ही है, एक मिनट का रास्ता है। और फिर वहाँ सुदामा सेतु ब्रिज है जो हम एक्सप्लोर करेंगे, और ये एक बीच है shivrajpurbeach, और एक बेट dwarka, बस इतना ही है। बाकी सब छोटे छोटे ऐसे बहुत सारे मंदिर हैं तो वो वहाँ पे ही हैं सब। तो अब आप ट्रेन से आ सकते हो और उसके बाद आप है ना पर्सनल व्हीकल से आ सकते हो और बस से आ सकते हो। आपको जो भी कन्वीनियंट लगे आप यहाँ पे आ सकते हैं इस तरह से कोई भी सिटी से। तो दोस्तों अब हम जाएंगे हमारी दूसरी लोकेशन की ओर। यहाँ ज़ोर ज़ोर से हवाएं चल रही हैं, मेरे बाल भी ख़राब हो चुके हैं। तो चलिए दोस्तों हम मिलते हैं नेक्स्ट लोकेशन पे। तो दोस्तों ये है पूरी मार्केट और इस तरह से बहुत लंबी मार्केट है अलग अलग। और ये है सुदामा सेतु का, यहाँ से सुदामा सेतु के लिए यहाँ पे से टिकट लेनी होती है दोस्तों। और ये रहा ब्रिज। तो हम आ गए हैं यहाँ पर जो dwarkadhish temple है, और वो रहा dwarkadhish temple, और ये रहा सुदामा, जो सुदामा सेतु ब्रिज है वो है, और ये है गोमती नदी बनवाया है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं, देखते हैं कैसा क्या है। वाह ये तो बहुत अच्छा लग रहा है, रात को लाइट भी होती है, अच्छा है। तो दोस्तों ये है पूरा सुदामा सेतु ब्रिज एक टाइप का, इधर इस तरफ से उस तरफ जाने के लिए। और ये है नीचे यहाँ पे गोमती घाट, ये भी एक रिवर है, dwarka बीच कह सकते हैं, यहाँ लोग नहा भी रहे हैं। और उस तरफ कुछ राइडिंग भी हो रही है, वहाँ सब बैठने का भी है। काफ़ी अच्छा ब्रिज है। वो रहा तो दोस्तों वो रहा dwarkadhish temple.
और ये पास में ही एकदम जस्ट सट के है, आपको ज़्यादा वॉक नहीं करना पड़ेगा। सो इस तरह से तो यहाँ से दोस्तों ओवरऑल पूरी dwarka जो आपको सिटी देखने को मिलेगी। और ये जो गोमती घाट कहते हैं वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे देखिए वो घाट है ना, वो जो आपको घाट दिख रही है वो गोमती घाट पूरी नदी है। ये समुद्र जो है वहाँ से देखिए दोस्तों वो पूरा समुद्र है और वो समुद्र ये नदी से कनेक्ट होती है। तो इस तरह से इसका है गोमती घाट। उस तरह से उसमें आप वो जो पीछे पूरा जो डिज़र्ट है वहाँ डिज़र्ट में आप इस तरह से आराम से यानी राइड कर सकते हो, चला सकते हो। shivrajpurbeach में एंजॉय करने के बाद हम आ गए हैं फाइनली dwarkadhish temple. जैसा कि आपको दिख पा रहा होगा dwarkadhish temple, वहाँ दर्शन करने के बाद आप इस तरह से यहाँ एंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों dwarkadhish temple से जस्ट सट करी, जैसा कि आप देख पा रहे हो वो रहा dwarkadhish temple और ये रहा सुदामा सेतु ब्रिज। तो दोस्तों ये दोनों एकदम सटकर ही हैं। और उसके बाद यहाँ पर जो है गोमती घाट जो हम एक्सप्लोर करने वाले थे, जो हमारी थर्ड लोकेशन थी, हालांकि मुझे लगा दूर दूर होंगी, बट ये dwarkadhish temple, Sudama Setu bridge और ये जो है गोमती घाट, ये सब कनेक्टेड ही है, आसपास में ही है। तो तीनों लोकेशन एक साथ कंप्लीट हो गए हैं दोस्तों। दोस्तों इसी के साथ ही होता है व्लॉग समाप्त। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और उसी के साथ सब्सक्राइब करना जिससे मुझे मोटिवेशन मिले। सो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। चलो बाय बाय।